आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं अर्जिता। किस्मत की एक आदत है, वो पलटती जरूर है और जब वो पलटती है तो सब कुछ पलट के रख देती है। ऐसा ही कुछ हुआ Odisha के एक रिक्शा चालक के साथ। दरअसल Odisha के cuttack में तिरसठ साल की एक बुजुर्ग महिला मिनाती पटनायक ने एक रिक्शा चालक को अपनी लगभग एक करोड़ रुपए की सारी संपत्ति दान कर दी है। अब आप सोचेंगे, आखिर ऐसा इस महिला ने क्यों किया? बात यह है कि cuttack जिले के सूताहाट की रहने वाली मिनाती पटनायक के पति की 2020 में किडनी फेल होने से मौत हो गई थी। उन्होंने फिर अपनी बेटी के साथ रहने का फैसला किया। इसके बाद मिनाती अपनी बेटी कोमल के साथ रह रही थी, लेकिन हाल ही में कोमल का भी दिल के दौरे से निधन हो गया। पति और बेटी की मौत के बाद बिखर चुकी मिनाती दुख में जी रही थी, लेकिन ये दर्दनाक हादसा होने के बाद भी किसी भी रिश्तेदार ने उनका साथ नहीं दिया। पति और बेटी के निधन के बाद मिनाती के रिश्तेदारों ने मुंह फेर लिया। इन परिस्थितियों में रिक्शा चालक बुद्ध सामल और उसके परिवार ने न केवल मिनाती को सांत्वना दी, बल्कि हर तरह से उनकी सेवा के लिए आगे आए। इसी बात से प्रभावित होकर मिनाती पटनायक ने अपनी पूरी संपत्ति रिक्शा चालक बुद्ध सामल के नाम करने का फैसला किया, जो पिछले करीब 25 सालों से इस परिवार की सेवा कर रहे हैं। मिनाती का कहना है कि मेरे पति और बेटी की मृत्यु के बाद बुद्ध सामल और उनका परिवार मेरी देखभाल कर रहा है, इसलिए मैं उन्हें अपनी सारी संपत्ति दे रही हूँ।
मेरा हस्बैंड तो चले गए, चले जाने के बाद ये हम ये तो मेरा लड़की को स्कूल लेना, कॉलेज लेना, इनको नहीं होने से हमारा नहीं चलता है। मेरा हस्बैंड को भी नहीं चला, मेरे को भी नहीं चलता था। और तो फिर हम मेरा हस्बैंड चला जाने के बाद लड़की था, मेरा सहारा था मेरा लड़की, वो कैसे मैंने एकदम सडन डेथ हो गया। तो उसका बाद मेरे को मैं पूरा टूट गई पूरा, कुछ खाना पीना सब छोड़ दिया। मेरे को कोई रिलेशन भी पूछा नहीं, तू खाया कि नहीं खाया, कुछ पूछा नहीं। ये आदमी मेरे को बहुत देखा। तो हम तो जो मेरे को जो करता है ये क्या एक मैं ये ईटा बाली ये पत्थर का देता हूँ घर, वो जितना मेरा सेवा किया करता है, करता है, मेरा देखभाल करते है, वो तो हम रिटर्न नहीं देंगे ना उसको। तो हम बोला तो उसको तो ये नहीं है ना, उसका ऊपर छत नहीं है। हम बोला इसको ले जाओ तुम, हमको उनको हम डिसाइड किया, क्योंकि मेरा भाई बहन का पास सबका पास है, Property बहुत है, तो Property के ऊपर Property कहीं देगा, मैं इसको देने से मैं इसका पास बहुत शांति में रहेंगे। इनको देखिए घर दिया, दे दिया, मेरा जितना ये जो वॉशिंग मशीन जहाँ भी मेरा वही मैंने यूज़ करता हूँ घर में सब दे दिया। और क्या ये कांसा बासन जो भी मेरा है दे दिया। और क्या मेरा ऑर्नामेंट फॉर्नामेंट जो है उनका लड़का लोग शादी होने से दूंगा। और क्या।
मिनाती का कहना है कि ये रिक्शा चालक और उसका परिवार उनकी मुश्किल समय में उनके साथ खड़ा रहा और बदले में कुछ भी उम्मीद किए बिना उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखता रहा। मिनाती ने कहा कि मेरे रिश्तेदारों के पास पर्याप्त संपत्ति है और मैं हमेशा एक गरीब परिवार को अपनी संपत्ति देना चाहती थी। मैंने बुद्ध और उनके परिवार को कानूनी रूप से सब कुछ दान करने का फैसला किया है ताकि मेरी मौत के बाद उन्हें कोई परेशान ना करे।
हालांकि मिनाती की तीन में से दो बहनों ने संपत्ति रिक्शा चालक और उसके परिवार को देने के उसके फैसले पर आपत्ति भी जताई, लेकिन मिनाती अपने फैसले पर अड़ी रहीं। वहीं अब करोड़पति बन चुके रिक्शा चालक बुद्ध सामल के अनुसार जब मिनाती ने उन्हें अपनी संपत्ति दान करने के बारे में बताया तो वो हैरान रह गए। सामल का कहना है कि मैं दो दशकों से अधिक समय से इस परिवार की सेवा कर रहा हूं और अपनी मौत तक मां की सेवा करता रहूंगा। बता दें कि रिक्शा चालक बुद्ध के परिवार में माता-पिता समेत उनकी पत्नी समेत दो बेटे और एक बेटा भी है। इस घटना के बाद से लोग जहां इस बुजुर्ग महिला मिनाती की दरिया दिली की तारीफें कर रहे हैं, वहीं सामल के समर्पण और सेवा भाव का जो फल उन्हें करोड़पति बन के मिला है, उससे ये भी साबित हो रहा है कि सच्चे मन और निस्वार्थ भाव से की गई सेवा कभी व्यर्थ नहीं जाती और उसका फल कभी ना कभी मिलता जरूर है। इसी के साथ इस खास खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को। वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।